दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ Wifi standards के बारे में। आपने सुना होगा WiFi A, B, G, N, A C या ए एक्स के बारे में आपने सुना होगा कि ये स्टैंडर्ड्स होते हैं। तो आज मैं इनके बारे में बात करने वाला हूँ, क्या होते हैं और कैसे काम करते हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है ऋषभ वर्मा, आप देखें Tech Asur. तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में, पहले हमें जानना ज़रूरी है उसके बारे में थोड़ा सा। तो इसे डेवलप किया गया था उन्नीस सौ सत्तानवे में, यानी कि 1997 में एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसने इसे डेवलप किया था, जिसका नाम है IEEE. आपने देखा भी होगा, लिखा होता है I triple E eight zero two point one one, उसे मैं आगे बताऊंगा। तो IEEE ने इसे डेवलप किया था, जिसकी फुल फॉर्म है institute of electrical and electronics engineer. तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसे इसे डेवलप किया था। अभी हम बात करते हैं इसके अलग-अलग जो आपके टाइप हैं, यानी कि आपके इन्हें हम स्टैंडर्ड्स बोलते हैं, जैसे कि आपका WiFi eight zero two point one one A, B, G, N, A C और ए एक्स है, यानी कि ये इसकी जनरेशन है, यानी कि first generation, second generation, third generation, और अभी जो लेटेस्ट जनरेशन है वो सिक्स जनरेशन है Wifi की, यानी Wifi 6 जिसे हम बोलते हैं, और वो आपका ए एक्स है। तो अभी हम शुरू करते हैं शुरू से, जो आपका फर्स्ट जनरेशन वाला है। तो जो फर्स्ट स्टैंडर्ड था वो डेवलप किया गया था 1997 में, 802.11 इसे उन्होंने नाम दिया। तो ये जो आपका स्टैंडर्ड था, इसमें आपको जो स्पीड उन्होंने अचीव की थी वो थी टू एम बी पी एस, यानी कि टू मेगाबिट्स पर सेकेंड। तो ये जो स्पीड थी, जो कि आपको सुनने में भी बहुत ज़्यादा अलग, बहुत अजीब लग रहा होगा कि मतलब इतनी स्लो स्पीड, पर उस टाइम के हिसाब से बहुत ज़्यादा स्पीड थी, तो उन्होंने ये अचीव की थी। इसके बाद 1999 में आपके दो स्टैंडर्ड और आए, यानी कि आपके 802.11a और 802.11b। अभी जो आपका ए था वो था आपका इंडस्ट्रियल या कमर्शियल यूज़ के लिए, और जो आपका बी था वो था आपका होम या फिर डोमेस्टिक यूज़ के लिए। अभी हम लोग बात करें इसमें क्या क्या डिफरेंस है दोनों में, ए और बी में, यानी कि 802.11a और 802.11b में। तो जो आपका ए था, इसमें आपकी ए की जो आपकी स्पीड थी वो थी आपकी 54 एम बी पी एस, और जो इसकी फ्रीक्वेंसी थी वो थी आपकी 5 गीगाहर्ट्ज़ की। और जो आपका बी था उसकी जो स्पीड थी वो थी 11 एम बी पी एस, और उसकी जो फ्रीक्वेंसी थी वो थी आपकी 2.4 गीगाहर्ट्ज़। अभी आप सोचोगे कि गीगाहर्ट्ज़ क्या है, तो आपको मैं थोड़ा सा पहले बता देता हूँ कि आपकी जो गीगाहर्ट्ज़ हैं वो जितने ज़्यादा होंगे आपको स्पीड उतनी ही अच्छी देखने को मिलेगी। यानी कि अगर 5 गीगाहर्ट्ज़ का आपके पास राउटर है, आपकी 5 गीगाहर्ट्ज़ की स्पीड है, तो आपको स्पीड उतनी अच्छी देखने को मिलेगी, पर उसमें आपकी जो रेंज है वो शॉर्ट हो जाएगी, यानी कि आपको जो एरिया है वो कम कवर करेगा पर आपको स्पीड अच्छी मिलेगी। और अगर आप बात करें 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की, तो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाला आपको एक अच्छी रेंज प्रोवाइड करेगा, पर उसमें आपकी स्पीड कम हो जाएगी। फिर जैसे मैं आपको बताया, जो आपका 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाला था उसमें आपको 11 एम बी पी एस की स्पीड मिली थी, यानी कि रेंज ज़्यादा पर स्पीड कम। और जो आपका इंडस्ट्रियल यूज़ वाला था उसमें आपको, यानी कि 5 गीगाहर्ट्ज़ वाली फ्रीक्वेंसी वाला, उसमें आपको स्पीड अच्छी मिली थी 54 पर सेकेंड, पर उसमें आपकी जो रेंज थी वो कम थी। तो अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि गीगाहर्ट्ज़ क्या है। तो गीगाहर्ट्ज़ में आपकी जो मैंने आपको बताया 2.4 गीगाहर्ट्ज़ या 5 गीगाहर्ट्ज़, ये फ्रिक्वेंसी क्या है, ये सब क्या है। तो हम जो कम्युनिकेशन करते हैं आपके स्मार्टफोन्स में, आपके WiFi, आपके ब्लूटूथ, ये सब चीज़ें आपकी रेडियो वेव्स पे काम करती हैं। तो ये जो आपकी रेडियो वेव्स या आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, इन सब का एक बहुत बड़ा स्पेक्ट्रम होता है। अभी इस स्पेक्ट्रम में मान लीजिए एक बहुत बड़ा बैंड है, उसके अंदर अलग अलग पावर और अलग अलग वेव्स देखने को मिलती हैं। इनमें से कुछ बैंड्स को हमने रिजर्व करके रखा है, जिन्हें हम I S M bands बोलते हैं, और इन्हीं को हम काम में लेते हैं। आपने देखा होगा आपके आर सी टॉयज़ होते हैं, यानी कि रिमोट कंट्रोल टॉयज़ होते हैं, आपका आर सी कार या आपका आर सी प्लेन और आपके WiFi, ब्लूटूथ, ये सब इसी के ऊपर काम करते हैं। और इसी में आपकी जो दो बैंड्स हैं वो बहुत ज़्यादा आपके कॉमन है, 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़। इन्हीं का यूज़ हम करते हैं और यही आपकी वो फ्रीक्वेंसी या आपके बैंड हैं जिन्हें हम यूज़ करते हैं। तो यही आपके गीगाहर्ट्ज़ का मतलब, ठीक है। बात करें कि 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी क्या है और इसमें डिफरेंस क्या है। तो आपकी जो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाली फ्रीक्वेंसी है उसमें आपको रेंज ज़्यादा देखने को मिलती है, यानी कि उसमें आपको स्पीड कम मिलेगी। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि इसमें रेंज ज़्यादा होगी पर स्पीड कम मिलेगी। और आपकी जो 5 गीगाहर्ट्ज़ वाली फ्रीक्वेंसी होगी उसके अंदर आपको रेंज कम मिलेगी, यानी कि कम दूर तक जाएगी वो, और उस पर उसमें आपको जो स्पीड है वो बहुत ज़्यादा मिलेगी। तो इसमें दोनों में यही अंतर है। और ये आपका इसलिए भी है क्योंकि जो आपकी जितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वेव्स होंगी उनका वो इतनी जल्दी ही ब्रेक होंगी, यानी कि वो टूट जाती है बीच में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होने की वजह से। तो इसी वजह से आपको 5 गीगाहर्ट्ज़ में एक शॉर्ट रेंज देखने को मिलती है और उसमें स्पीड ज़्यादा होती है। और फिर आपका 802.11g आया, जो कि आपका 802.11a और बी का कॉम्बिनेशन था, यानी उन को कंबाइन करके एक बना दिया जिसे हम जी बोला। अब इसमें क्या था आपका कॉम्बिनेशन में, जो आपकी फ्रीक्वेंसी थी वो थी आपकी 2.4 गीगाहर्ट्ज़, यानी कि आपकी जिसमें आपकी रेंज ज़्यादा होनी चाहिए, तो इसमें रेंज ज़्यादा थी, पर इसमें आपकी स्पीड भी आपको 54 एमबीपीएस की मिल रही थी। मतलब कि उसमें आपको जो आपका बी था उसमें आपको 11 एमबीपीएस की स्पीड मिल रही थी, पर इसमें आपको 54 एमबीपीएस की मिल रही थी स्पीड, यानी कि जो आपकी स्पीड है वो आपकी ए वाली है और जो आपकी रेंज है वो आपकी बी वाली है। तो इसीलिए आपको एक वाइड रेंज के साथ स्पीड भी अच्छी मिली, तो इसे जी बोला गया। फिर आपका 2009 में आया 802.11n, यानी कि आपका फोर्थ जनरेशन वाला WiFi, जिसमें कि आपको स्पीड देखने को मिलती थी वो मिलती थी आपको 600 Mbps की, और इसमें आपके दो बैंड थे 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़। तो आपको बैंड दोनों मिल रहे हैं इसमें, और स्पीड भी इसमें आपको सेम मिलती थी आपकी 600 मेगाबिट्स पर सेकंड की। पर जैसे कि आपको पता है आपका जो 5 गीगाहर्ट्ज़ वाली फ्रीक्वेंसी अगर आप उस पर रखेंगे तो आपको रेंज कम मिलेगी पर स्पीड अच्छी मिलेगी, तो उसमें ये चीज़ थी। फिर आपका 2013 में आया Wifi 5, यानी कि फिफ्थ जनरेशन वाला, जो कि था आपका 802.11 ac, और अभी तक भी बहुत सारे फ़ोन्स में आपका यही यूज़ किया जाता है, मतलब बहुत सारी जगह पर यही यूज़ किया जाता है आपका। पर इसमें जो सीन ये है कि आपको सिर्फ एक ही फ्रीक्वेंसी देखने को मिली जो थी आपकी 5 गीगाहर्ट्ज़ की, और इसमें आपको स्पीड देखने को मिली मैक्सिमम स्पीड वो थी आपकी 1.3 गीगाबिट्स पर सेकेंड। अभी तक हम लोग मेगाबिट्स पर सेकेंड में थे, पर इसमें आपको 1.3 गीगाबिट्स पर सेकेंड की स्पीड देखने को मिली, जो कि बहुत ज़्यादा है। तो ये था आपका इसमें फ़ायदा। पर इसमें एक नुकसान ये था कि अगर ये फाइव गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पे है तो इसकी जो रेंज थी वो कम थी, यानी कि आपको जैसा आपने कभी फील किया होगा कि आपके स्मार्टफोन की जो रेंज है WiFi की वो थोड़ी सी कम होती है, तो इसी रीज़न की वजह से होती है वो, क्योंकि वो एक फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाला आपका बैंड है। और अभी आते हैं हम लोग हमारे सबसे लेटेस्ट वाले पे, जो ही आपका सिक्स जनरेशन वाला WiFi, आपने सुना होगा Wifi 6, जो कि आपका अभी लेटेस्ट फ़ोन्स में आया है, जो कि आपका सबसे पहले आया आपके सैमसंग गैलेक्सी एस टेन में। और अभी जो आपका फ़ोन लॉन्च हुआ है आपका आईफोन एस ई, उसके अंदर भी आपको Wifi 6 देखने को मिलता है, जिसमें कि आपको eight zero two point one one A X इसका नाम है। और ये आपका डुअल फ्रीक्वेंसी पे काम करता है, यानी कि 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़। और जो इसमें आपकी स्पीड है वो होगी आपकी 3.5 जी बी पी एस, यानी कि गीगाबिट्स पर सेकेंड। तो ये बहुत ज़्यादा स्पीड है। तो ये आपका लेटेस्ट वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें और क्लियर करना चाहता हूँ कि मान लीजिए कि आपने जो कनेक्शन लिया इंटरनेट का वो आपका दस M B P S, बीस एम बी पी एस, पचास एम बी पी एस या सौ एम बी पी एस का है, और जो आपका राउटर है वो आपका three point five G B P S speed को सपोर्ट करता है। तो इसका मतलब ये नहीं होगा कि जो आपकी इंटरनेट स्पीड है वो आपके राउटर की हेल्प से बढ़ जाएगी अगर आप इतना ज़्यादा एडवांस राउटर ले लेंगे, ऐसा कुछ नहीं होगा। बल्कि ये जो आपका राउटर है आपको और भी चीज़ों में काम आएगा। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि WiFi सिर्फ इंटरनेट यूज़ करने के लिए नहीं काम आता, ये डेटा ट्रांसफ़र के भी काम आता है। मतलब मान लीजिए आपको डेटा ट्रांसफ़र करना है, कुछ फाइल शेयर करनी है, या फिर जो आपके घर में आपके जो डिवाइस है उनके बीच में कम्युनिकेशन करना है, तो उसमें भी आपका WiFi काम आता है। तो इसीलिए जो आपका WiFi है वो वहाँ पर भी काम आएगा। मतलब कि मान लीजिए कि अभी आपके यहाँ पर डेढ़ सौ एम बी पी एस की स्पीड आती है, फिर दो सौ एम बी पी एस की स्पीड आती है, मतलब आपने वो प्लान लिया है, और जो आपका राउटर है वो थ्री जी बी पी एस की स्पीड को सपोर्ट करता है। तो उसमें आपको क्या फ़ायदा होगा कि जो आपकी स्पीड है वो आपको कम नहीं मिलेगी। मतलब कि मान लीजिए आपके घर के अंदर पाँच या छः डिवाइस हैं, आपने पाँच या छः डिवाइस आपके राउटर से कनेक्ट किए, तो उस टाइम पे क्या होगा कि आपको सबको इक्वल स्पीड मिलेगी और आपका जो राउटर है वो अच्छे से काम करेगा, आपका WiFi भी अच्छे से काम करेगा। पर अगर मान लीजिए आपने डेढ़ सौ एम बी पी एस की स्पीड वाला, दो सौ एम बी पी एस की स्पीड वाला आपने कनेक्शन लिया और आपका दो सौ या फिर तीन सौ एम बी पी एस की स्पीड सपोर्ट करने वाला आपका राउटर है, तो वो वहाँ पर बिल्कुल काम नहीं आएगा। वहाँ पर वो बहुत ज़्यादा आपको कम स्पीड मिलेगी। मान लीजिए किसी पाँच जनों ने या फिर छः जनों ने आपको कनेक्ट कर लिया उस WiFi से, तो उस टाइम पर आपको सबको स्पीड देखने कम देखने को मिलेगी, क्योंकि उस पर ओवरलोड हो जाएगा। तो इसीलिए आपको अच्छा होगा कि आप एक अच्छे स्पीड वाला राउटर लें, और जो आपका डेटा ट्रांसफ़र है फिर आपका जो आपके घर के अंदर आपके अलग अलग डिवाइस है उनके बीच में जो कम्युनिकेशन है वो भी काफ़ी अच्छे से हो पाएगा और आपको उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और आपका फ्यूचर प्रूफ भी रहेगा ये। अभी अगर हम लोग बात करें कि आपको कौन सा राउटर लेना चाहिए, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप कोई ऐसा राउटर देखिए जिसके अंदर डुअल फ्रीक्वेंसी हो, यानी कि वो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़ दोनों को सपोर्ट करे, और वो कम से कम या तो AC हो या फिर ax हो, यानी कि Wifi 6 सपोर्ट करता हो तो और भी ज़्यादा अच्छा होगा। अभी इसमें आपको फ़ायदा क्या होगा कि जो आपके स्मार्टफोन्स होते हैं या आपके और भी डिवाइस होते हैं उनमें सब में अलग अलग फ्रीक्वेंसी होती है। मतलब कि जो आपके स्मार्टफोन्स होते हैं मोस्टली उनके अंदर डुअल फ्रीक्वेंसी होती है, 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़ दोनों। तो उसमें आप चूज़ कर सकते हैं उसके अंदर कि आपको कौन सी फ्रीक्वेंसी से सेट करना है। तो इसमें एक चीज़ आपको पहले बता दूँ कि जैसे कि मान लीजिए आपने राउटर लेना है आपको कोई, तो आपके जो आसपास मान लीजिए आप किसी बिल्डिंग में या फिर किसी सोसाइटी में रहते हैं, वहाँ पर बहुत सारे Wifi हैं, तो वो मोस्टली होंगे आपके 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी वाले। और अगर आप इसमें 5 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी वाले लेंगे तो थोड़ा सा अलग होगा, उसका कनेक्शन अलग होगा, उसकी जो वेव्स होंगी वो अलग होंगी। तो उस टाइम पे आपका वो काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प करेगा आपके अच्छे नेटवर्क के लिए। तो इसीलिए आपको अगर आप चाहते हैं एक अच्छा नेटवर्क मिले तो आप, मैं सजेस्ट करूँगा डुअल फ्रीक्वेंसी वाला एक राउटर लीजिए। उसमें आपकी एक चीज़ और होगी कि जैसे कि मान लीजिए आपके घर में काफ़ी सारे डिवाइस हैं जो कि कुछ होंगे आपके 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे, कुछ होंगे आपके 5 गीगाहर्ट्ज़ पे। तो उस टाइम पे क्या होगा कि अगर आपका राउटर डुअल फ्रीक्वेंसी सपोर्ट करता है तो उसमें आप उसे अलग-अलग तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। मतलब कि जो डिवाइस 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी को सपोर्ट करते हैं उसे 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी से कनेक्ट कीजिए, और जो आपके 5 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी को सपोर्ट करते हैं उन्हें 5 से कनेक्ट कीजिए। इससे क्या होगा कि आपका जो राउटर है वो अच्छे से काम करेगा। मान लीजिए कि आपके सारे डिवाइस 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी वाले हुए, तो उस टाइम पे क्या होगा, आपका जो Wifi है वो आपका मतलब आपका जो राउटर है वो आपके डिवाइस के साथ कनेक्शन करेगा, मतलब डाटा ट्रांसफ़र करेगा, रिसीव करेगा, ट्रांसफ़र करेगा, रिसीव करेगा। तो ये काम उसे वो एक एक करके करेगा, मतलब 5 डिवाइस हैं तो पहले एक के साथ, फिर दो के साथ, तीसरा, चौथा, तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो इस चीज़ से बचने के लिए अगर आप एक डुअल फ्रीक्वेंसी वाला एक राउटर लेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा और अपने जो डिवाइस हैं उन्हें उसके हिसाब से ही कनेक्ट करेंगे। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। अभी भी कुछ क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, गुड बाय।